दोस्तो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि बोईज के अंदर इरेक्टायल डिस्फंक्शन यानि नपुशकता यानि नमर्दीक प्रावलम क्यों होती है तो जैसे आप सब जानते हैं कि इंपोटेंसी यानि नपुशकता प्रावलम बहुत कॉमन समस्या है तीस साल से यंग बोईज के अंदर कम से कम 5-10 प्रसेंट लोग के अंदर ही समस्या होती है और 40 यह से लेकर 50 यह की बीच कम से कम 40-50 प्रसेंट में के अंदर ही प्रावलम होती है इस प्रावलम के वैसे वो सेक्स प्रावपर नहीं कर पाते हैं उनका sex confidence कम हो आता है और उनकी married life को भी दिक्कत आती है तो erectile dysfunction तब कहते हैं कि कि किसी का अगर erection full tight नहो जिसके उसे पूरी तरह sex complete नह कर पाएं erectile dysfunction ये primary होता है जिसमें कि सुरू से अब तक आते full tight कभी नहीं हुआ है secondary erectile dysfunction तब बोलते हैं कि पहले tight होता था बाद निक्कत आ गई फिर इसके severity होते हैं कि कि किसी किसी काई तो sex करते हैं ताइट पूरा कभी नहों दूसरा होता है कि mid act failure मैंना full tight हो जाता है sex करने लगते हैं और करते करते फिर लू जाता है इसे बहुत है mid act failure तो इस तरह कई severity होती है अब आखिर होता क्यों है तो अगर erectile dysfunction कोजेत बात करें हम तो इसके मुख्य मुख्य कारण होता है हॉर्मोन की गवड़ी पेनिस की blood flow में कमी या पेनिस ब्लॉड फो प्रॉपर हो बट बीनस ब्लॉड लिक कर जाए या कोई drugs एंटि हाइपोटेंसिव ड्रॉड एथ्रियोस्कुलोसिस डाइबिटीज हाई ब्लॉड पेसर है वी स्मोकिंग है वी अल्कोहल पिस साइकेट्रिक डिसीजिज लाइक कि कि किसी को डिप्रेशन एंग लाइट्ट्फल फियरीं फ्यरीं की सकटेशश केंगर के बलंड को कम कर देते हैं फिर अधर बीमारीयां कök मिक्राइब फ्र्या इन सबसे भी blood flow कम होता है कि नर्स को असर पड़ता है फिर कभी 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 की दूरिंग हैं प्रेटिस कभी लोग squeeze करके penis flexure कर देते हैं उससे blood flow कम हो जाता है या विमारी होते हैं पिनिस के अन्दब blood हो जाता है जिसे इसके ब्लेट फर ब्लॉक है तो अगर हामोन बात करें तो कई हामोन होते हैं जो सेक्स हो कान्च्रोल करते हैं जैसे की टोटल टेस्टोसरान फे टेस्टोसरान टेस्टोसरान बनता है जिसकी नॉर्मल होना प्रॉपर इरेक्षि foundation के लिए बहुत जूरई है फिर ब्रेन में पिट्रिट्री ग्लैंट चेंट लाइच एफसी प्लेटिय। निकलते हैं। उसका नॉमल होना भी जरूज है। जिसके टेस्टोरम फिटेस्टोरम प्राफर बन सके। उसकी कमी से भी एक्षिन प्रावलम आ जाती है। करें लुगते कई कारण होते हैं। ढिटी। नस्वे लुका मुझते हुप, इसके बाद कभी एक्सिदेंट से ब्लॉक हो कथaces है। पईदाशी नस्वत अंदर पूरा नसीड को ती नहीं से पूलती नहीं इस सुरुभ से नसवे ब्लड़व कम होता है। उसे बहुते डिस् ब्लकट दौरब होता है गारान घंद पर जाता है तो जब एक्राग lashes पेशना आते हैं ऑनका पुरा ho चेक करते हैं पेनाइल डॉपलर टेस्ट करते हैं उनकी पोटेंसी टेस्ट करते हैं पेनाइल पेनिस का नर्फ टेस्टिंग करते हैं फिर डिटेल सेक्स कांसिल करते हैं तो इस सारे टेस्ट करने के बाद कि डाइगनिसी बनाते हैं कि भी इनको हॉमून कमी है नर्फ कमी है ब पांचे मेने के लाज से परमेंट ठीक होगाते हैं क्योंकि नस से खराब नौबले कि 45 सबरे नस परमेंट खराब नहीं होती है उनका temporary blood flow कम होता है जो कि medicine से ठीक हो राजता है इसके दवा आती है वह दवा के 40-50 प्रोज की दवा आएगी जो भाहर खरीदनी होती है टैबलेट होती है 15-20 दिन आराम आता है और चार-पांच महीन में पुरी तरा ठीक होते हैं पर एक ची और कहना चाहेंगे कि हम जितने कारण बताया है कि एरेक्टायल दिस्फंक्शन के जब आताया है जाता है जब दॉसके जब होती होती है तो इसकर भी अब लड़की पर जाता लड़का उसके तीन सिकेंडरी फ्रैक्टर आ याजते हैं जब भी सेक्स के लड़की जाता है लड़की के पास लड़का तो पहले डर होता है कि पता नहीं होगा कि नहीं होगा ऐसे वो गर्ल के पर जाकर भी हाथ के बॉड़ी भी लगाता है लेकि दिमाग पिनिस लगा रहता है कि टाइट हो रहा नहीं हो लड़की टॉच करता है ले थार्ड रुक्ष एटिटूड, जब ही लड़का लडकी पुझाता है उनका दिमाग पुरी तरह, टॉट वाहिफ, करता है, गल करता है पर दिमाग पुझा पर पिरिस भ्लागा राता है पिरिक टाइट हो रहा नहीं हो रहा तो एक बार फेल किसी बार सोजाओ, जब दोबार जाते हो, इन डर के मार फिर सी फेल हो आते हो, अब बार बार फेल होने के बाद मने में बस्वास बैट जाता है कि मेरे बहुत बढ़ी कमी आ गई है, फस्राइब मैं ठीक ने होगा, जब काफी दिन दर ठीक ने होता है, मरी आ जाता है, जिसे रात को टाइट होना, बंद हो गया, और इक प्रस बैसे भूदियुनीव कम हो घाता है, तो मेरे बते अ चनुग पाऊंगा, वो दोचार नीम होकीमों को डॉक्टर दिखाता है वो दवा लिकते हैं उसे ठोड़ा टेंपरी काम करता है जहां चुरत भी काम नहीं करता है उसके मनें बैठ रहता है कि साथ पूरी दर ठीक नहीं पाऊंगा तो अब सब जान लो कि सबसे पहले परवंट्री करना है तो आप अच्छा सेक्स कर लेता है फिर को कुछ सेक्स थेरपी एक साइज बताते हैं जो घर अपने गर्फरेंड वाइब साथ करता है दो तिन सेसन करने के बाद उसके मन से डर खतम आता है और फिर जड़ से ठीक हो जाता है तो बीना सेक्स थेरपी के दवा खाएगा मरीज फूल कर रहो तो अपने डियागनिसिस कराके टेस्ट कराके प्रापर दवा ले और अधिकांस आप लोग चार से पांच मेरे में ठीक हो सकते हैं फिर यह कोई डाउट हो था आप मुझे कॉंटेक्ट करें हमारा मोबाइल नंबर है 9899180390 हमारा इमेल आड़ है info at the rate of sexandhormonecenter.com और